हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके अपने यूट्यूब चैनल BpChaudhari में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी जो है गर्मी का सीज़न चल रहा है और अभी गर्मी के सीज़न में कई सारे दिक्कतें जो है mushroomfarming में आ रही हैं, जिसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिक्कत है कि जो बैग्स हो रहा है उस बैग्स में कीड़े आ जा रहे हैं। जैसा कि इधर देख सकते हैं कि कुछ बैग्स लगाए हैं, लगभग ये अभी इधर बैग फिल हो रहा है। अभी थोड़ा सा टेम्परेचर जो है बढ़ा हुआ है क्योंकि अभी अप्रैल महीना चल रहा है और इस तरीके से बैग जो है अभी फर्स्ट लाइन लगाया गया है और बैग का साइज़ जो है वो घटा दिया गया है। तो इसमें देख सकते हैं कि काफ़ी सारे बैग्स हैं जो बिल्कुल एकदम वाइट हो चुकी हैं। ये लगभग सात दिन का बैग है, आठ दिन का बैग है। और भी दिखा दूं तो इधर काफ़ी सारे जो बैग्स हैं काफ़ी अच्छे से वाइट हो गए हैं। और इन्हीं बैगों में कुछ बैग्स ऐसे भी हैं जिसमें छोटे-छोटे सफ़ेद सफ़ेद कीड़े आए हैं, जिसको हम आपको दिखाते हैं कि किन-किन बैगों में जो है सफ़ेद कीड़ा आया है और उसका सलूशन क्या है। तो दोस्तों ये सब बैग्स हैं और इसमें हम दिखाते हैं कि आपके किन-किन बैगों में जो है कि सफ़ेद कीड़े आए हुए हैं। तो इधर के बैगों में तो देख सकते हैं कि पूरा माइसीलियम जो है बिल्कुल वाइटिश फिलामेंट से भरा हुआ है, मतलब कि पूरा का पूरा ये माइसीलियम पूरे बैग को कवर किया हुआ है। लेकिन इन्हीं बैगों में कुछ कुछ बैग्स ऐसे हैं जिसमें सफ़ेद सफ़ेद कीड़े का प्रॉब्लम आया हुआ है। जैसे कि इधर यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका बैग्स है। इन बैगों में आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे जो है ये सफ़ेद सफ़ेद कीड़े अभी दिखाई दे रहे हैं जो कि अभी चल रहे हैं। तो इस तरीके से ये सफ़ेद सफ़ेद कीड़े चल रहे हैं और माइसीलियम को ये खा रहे हैं। और इस जगह का माइसीलियम आप देख सकते हैं कि जो यहाँ का माइसीलियम है, माइसीलियम समाप्त हो चुका है। और इन कीड़ों पे अगर हम फोकस करें तो देख सकते हैं कि कीड़े किस तरीके से सफ़ेद सफ़ेद हैं और अभी चल रहे हैं। तो इसका हम सलूशन बताएंगे किस तरीके से इस कीड़ों से बचा जा सकता है। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों इस कीड़ों के सलूशन के लिए जो इस कीड़े को अगर मारना है तो सबसे पहले आपको इस तरीके से ये नुआन है, नुआन को ले लेना है। ये लिक्विड फॉर्म में आता है, इसका कलर देख सकते हैं कि ब्लू कलर का ये आता है लिक्विड। और इस तरीके से एक लीटर पानी ले लेना है और एक लीटर पानी में आपका तीन एम एल ये नुआन को हम लोग ले लेते हैं और तीन एम एल जो ये नुआन है इसको हम इंजेक्शन से डाल देते हैं इस तरीके से। और इंजेक्शन से ऐसे डालने के बाद कलर देख सकते हैं कि कलर जो है काफ़ी ज़्यादा ये वाइट हो गया। और इसको अच्छे से घोल बनाते हैं।
इस तरीके से अच्छे से इसको घोल बना लेना है। एक चीज़ का हमेशा याद रखें कि इस केमिकल को बनाते समय मुंह पे अच्छा वाला मास्क ज़रूर लगाएं, ताकि क्योंकि इसका थोड़ा सा महक जो होता है थोड़ा सा नुकसानदायक हो सकता है। केमिकल देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बिल्कुल वाइट है केमिकल और ये अच्छे से ये घुल चुका है। अब क्या करेंगे हम लोग, वो सिरिंज लेंगे और सिरिंज को लेने के बाद ऐसे सिरिंज को लेने के बाद हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे कीड़े हैं। तो बैगों के पास आ जाते हैं, जिन बैगों में कीड़े हैं यहाँ देख सकते हैं। तो इधर हम देख सकते हैं इस बैग में कीड़े आए हुए थे क्योंकि ऊपर मैंने ट्रिक लगाया हुआ था। तो इस बैग में देखेंगे कि कीड़े किस जगह पे हैं। तो अभी हम देखेंगे कि कीड़े जो हैं कई जगहों पे हैं और सफ़ेद सफ़ेद चल रहे हैं, जो कि कैमरे में अभी नहीं आ पा रहे हैं। तो इस तरीके से कीड़े वाले स्थान पे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं सफ़ेद सफ़ेद कीड़े दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि ये चल रहे हैं। कीड़े जो हैं अभी चल रहे हैं इसमें, और जहाँ जहाँ पे कीड़े चल रहे हैं वहाँ पे इंजेक्शन से हम लोग इसको डालेंगे। तो इस तरीके से ये इंजेक्शन से इसको हम लोग ले लेंगे और इधर इंजेक्शन से हम लोग निकाल लिए हैं इसको। और इंजेक्शन से निकालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि कीड़े जहाँ पे जिस जगह पे है वहाँ पे थोड़ा सा इंजेक्ट करेंगे। बहुत ही हल्का इंजेक्ट करना है, बहुत ज़्यादा इंजेक्ट नहीं करना है। केमिकल पड़ने से ये लोग कुछ समय में ही मर जाता है। तो इस तरीके से जहाँ जहाँ पे आपको इल्लियाँ दिखाई दे, जहाँ पे लार्वा दिखाई दे, जहाँ पे कीड़े दिखाई दे, वहाँ पे इसको इंजेक्शन से अच्छे से इंजेक्ट कर दें। आप देखेंगे कि कुछ ही समय में इंजेक्ट करने के बाद छः से आठ घंटा में पूरे के पूरे कीड़े मर जाएंगे। तो इस तरीके से जहाँ जहाँ भी कीड़े हैं इंजेक्शन से इंजेक्ट कर दीजिए।
तो इस
इस तरीके से जैसे ही आप कीड़ों को ये जो केमिकल बनाए हैं वहाँ पे आप इंजेक्शन से इंजेक्ट करेंगे तो वो छः से आठ घंटे में ही पूरे के पूरे कीड़े मर जाएंगे। और आपका बैग जो है कीड़े मरने के बाद फिर से वाइटिस की तरफ जाएगा, मतलब कि जो माइसीलियम है कुछ इस तरीके से फिर से ये कवर कर लेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग दवा का वो डाले हैं तो वहाँ पे हम लोग ट्रिक कर लेते हैं मार्कर से कि किस किस जगह पे हम लोग दवा को डाले हैं। तो इन जगहों पे जहाँ जहाँ हम लोग दवा डाले हैं वहाँ पे मार्कर से ट्रिक कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कीड़े जो हैं मरे हैं या नहीं मरे हैं। तो दोस्तों फाइनली जो है अभी ये आठ घंटे हो चुके हैं और हम बैग का कंडीशन देखेंगे कि जिस बैग में हम लोगों ने ये दवा डाला हुआ था उसका क्या कंडीशंस है। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ जो कीड़े थे वो अभी मरे हुए हैं। जैसा कि इधर देख सकते हैं कि ये आपका कीड़ा है, और ये कीड़ा बिल्कुल ही मर चुका है, मतलब किसी भी तरीके से मूवमेंट इसके अंदर नहीं है। तो ये दवा जो है काफ़ी कारगर साबित हो रही है। और इस तरीके से जो कीड़ा था ये मर चुके हैं सब, जहाँ जहाँ हम लोगों ने डाला था दवा। जैसे देख सकते हैं कि नीचे कुछ ये कीड़े हैं और इधर देख सकते हैं कि कीड़े जो हैं अभी ये मर चुके हैं। तो कीड़े मर चुके हैं, बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं है इनके अंदर। तो इस तरीके से अगर आप भी फार्मिंग कर रहे हैं तो ये आप करके अपने बैग को सुरक्षित कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियोज़ जो है आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियोज़ आप सभी को अच्छा लगा है, हेल्पफुल रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियोस को लाइक करिए। और, और यदि कोई भी आपको मशरूम कल्टीवेशन में प्रॉब्लम आती है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपके लिए उसी प्रकार का वीडियो ज़रूर बनाया करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।